विश्वास क्या होता है? एक कॉलेज में तीन दोस्त पढ़ते थे, उनमें से एक का नाम रहता है धन, एक का नाम रहता है ज्यान, और एक का नाम रहता है विश्वास. तीनों दोस्त हमेशा, एक दूसरे के साथ रहते हैं, थ्री इडियट की तरह, उन्होंने अपने कॉलेज की पढ़ाई पूरी की. एक दिन दोस्तों के बिछडने का टाइम आ जाता है, तो तीनों एक दूसरे से सवाल करते हैं, ग्यान ने धन से पूछा, तुम कहा मिलोगे, क्यूंकि इतनी गहरी दोस्ती, अगर याद आए तो हम कहा मिलेंगे? तो धन ने कहा की, मैं अमीरों के पास मिलूँगा, मेहनती व्यक्ती के पास मिलूँगा, जब ग्यान से पूछा, तुम कहा मिलोगे, तो ग्यान ने कहा की, मैं कॉलेज स्कूल, यूनिवरसिटी, गुरुकुल, ट्यूशन क्लासेस में मिल जाँगा. जब विश्वास से दोनों ने पूछा की, तुम कहा मिलोगे, तो विश्वास ने सिर जुका लिया, आंखों से आंसु निकलाए, ज्यान और विश्वास कहने लगे, की अपना पता बताने, मैं जिजखक रहे हो, हमारा पता तो पूछ लिया, लेकिन अपना पता, बता नही रहे हो, तो विश्वास ने बड़े भावोख हो कर कहा, दोस्त मेरी एक फित्रत है, अगर मैं चला जाउं तो मैं वापिस नहीं आता, तो उसी समय धन और ज्यान खड़े हो जाते हैं, और विश्वास का हाथ पकड़ कर कहते है, कि हमारा तुम से वादा है, जहां तुम रहोगे, वहीं हम दोनों होंगे, और जहां तुम नहीं होगे, वहां हम दोनों भी नहीं होंगे, इसलिए दोस्ट जिन्दगी में, जहां विश्वास है, वहां होसला भी कायम है, वहां धन भी आ जाता है, वहां ज्यान की भी, कोई कमी नहीं रहती, और जिन्दगी में आगे, बढ़ने के लिए इन तीनों की, बहुत जरूरत होती है, हमारे अंदर जो विश्वास है, वही हमको जीत दिलाएगा, और हमारे लक्षय तक पहुँचाएगा, इसलिए आगे बढ़ने से पहले, अपने विश्वास को हाशिल कर लीजिए, क्यूंकि जब हमें विश्वास होगा, तो हम ग्यान भी हासिल कर लेंगे, और उस ग्यान की मदद से, हम धन भी हासिल कर लेंगे, जो भी काम कर रहे हो, उस पर अपना सो प्रतिशत दीजिए और विश्वास के साथ, उस काम को कीजिए, क्यूंकि जिन्दगी की लडाईयां तेज और मस्बूत, लोग नहीं जीतते, बल्खी, जीतते वही हैं, जिनको विश्वास होता है, कि वह जीतेंगे, समाज में भी हम देखते हैं, कि आज कल लोग जमीन जायदाद का बटवारा करने में लगे रहते हैं, जैसे दो भाई हैं तो अपने पिता की जमीन, को अलग-अलग बाटने में लगे, रहते हैं, क्योंकि एक दूसरे पर विश्वास नहीं होता, इसलिए उन्हें अपनी जमीन का बटवारा करना पड़ता है, और धीरे धीरे उनके पास धन समपत्ती की कमी होने लगती है, लेकिन जिन परिवारों में विश्वास होता है भाई भाई में फ्रेम और विश्वास होता है, तो भले ही उनके पास पहले धन नहों बाद में बहुत धन समपत्ता आने लगती है, इसलिए हमें हमेशा अपने परिवार में और खुद पर विश्वास करना चाहिए, Moral of the story Thank you